करते हैं फर्माहिशे पूरी ये सब की और अपनी जरूरतों का जिक्र तक नहीं करते जी हाँ ये लड़के ही है जनाब जो उठाए रखते हैं जिम्मेदारियां कंधों पर मगर उफ तक नहीं करते पोईटरी का टाइटल है लड़कों की जिन्दिगी आसान नहीं होती यू तो दिल में समंदर भरा है इनके पर आखों में कभी नमी नहीं होती और जितना सोचते हैं हम लड़कों की जिन्दिगी उतनी आसान नहीं होती घर के बड़े हैं या छोटे घर में बड़े हैं या छोटे कंधे हमेशा जिम्मिदारियों से भरे रहते हैं अपने ही परिवार की खातिर ये अपनों से ही दूर रहते हैं घर वाले परेशान नहों इनकी फिक्र में इसलिए फोन पर हर बार मैं ठीक हूँ ही कहते हैं लड़की की विदाई में तो जमाना रोता है और इनके घर छोड़ जाने की चर्चा कुछ खास नहीं होती और जितना सोचते हैं हम लड़कों की जिन्दिगी उतनी आसान नहीं होती मा के लाडले बेटे हैं बेशक पर अपनी अलग पहचान बनानी पड़ती है कभी हर बात में धेरो नकरे होते जिनके बाहर रहकर शारी परमाहिशे भुलानी पड़ती है कुछ लड़कों को जरूरते जगाए रखती हैं और कुछ को जिम्मेदारियां सोने नहीं देती तो भी आता है जब इन्हें प्यार होता है एक तरफ गल्फिंड तो दूसरी तरफ परिवार होता है जिन्दगी को चुने तो घरवाले नाराज और घरवालों की सुने तो सर पर बेवफाई का ताज होता है किसी भी हालत में उल्जहने इनकी कम नहीं होती और जितना सोचते हैं हम दड़कों की जिन्दगी उतनी आसान नहीं होती और अगली कुछ लाइने मेरे दिल के बेहत करीब हैं और मैं सच में बहुत इड्मायर करती हूं वाइस को इन चीजो पहुनर इनमें कमाल होता है चीजों को सोचने समझने का नजरिया भी बेमिसाल होता है छोटी छोटी बातों पर ये अपना धीरज नहीं खोते पर इसका मतलब ये नहीं कि इन्हें दर्द नहीं होता या इनके जज़वात नहीं होते परेशानियां तो इनकी राहों में भी आ यारों के यहार कहलाते हैं यारों के यहार कहलाते हैं निभाते हैं साथ तब भी जब सब साथ छोड़ जाते हैं घर में पापा के सामने जिनकी जुवा नहीं खुलती वह बाहर निगाहों से ही कमाल कर जाते हैं मा, बहन, बेटी, गलफेंड सबसे हर रिष्टा बखू भी निभाते हैं और दोस्तों की दोस्ती से बढ़कर इनके लिए कोई चीज नहीं होती और जितना सोचते हैं हम जनाब लड़कों की जिन्दिगी उतनी आसान नहीं होती